Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएंगे small fish curry, जो छोटी वाली फ़िश होती है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देख लीजिएगा। आपको अगर बनाने में मुश्किल लगता है ये फ़िश तो वीडियो को पूरा ज़रूर देख लीजिएगा। मैंने इसमें क्लीन करने का तरीका भी बताया है और कुक करने का भी बहुत ही आसान तरीका बताया है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देख लीजिएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो सबसे पहले हम इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा इंच अदरक और आठ से दस लहसुन की कलियाँ लिया है और एक मीडियम साइज़ का प्याज। इसमें हम दो चम्मच सरसों का दाना डालेंगे। आप कोई भी सरसों का दाना ले सकते हैं और इसका हम पीस करके स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा लहसुन, अदरक और प्याज सरसों का पेस्ट तैयार है। इसको अच्छा स्मूथ पीसना है। इसी जार में हम सूखे मसाले का भी पेस्ट तैयार कर लेंगे। सूखे मसाले का पेस्ट बना करके डालने से होता क्या है कि जब आप मसाला भूनेंगे तो वो जलेगा नहीं और इससे थोड़ा स्मूथ भी हो जाता है, क्योंकि ये पाउडर होता है तो इससे स्मूथ भी हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार चम्मच धनिया पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे और आधा गिलास पानी। और एक बार इसको हम चला लेंगे मिक्सी जार को ताकि ये अच्छा स्मूथ हो जाए। तो यहाँ पर हमारा मसाला भी तैयार है और इसको भी हम इसी में डाल देंगे। इसको अगर आप का मिक्सी जार बड़ा है तो आप इसको इन सब चीज़ों को एक ही साथ पीस सकते हैं। यहाँ पर हमारा मिक्सी का जार छोटा है इसलिए मैंने इसको अलग अलग पीसा है। और ये एक बड़े साइज़ का टमाटर है तो इसको भी हम पीस करके पेस्ट तैयार कर लेंगे। और सारे मसाले को मैंने एक ही कटोरी में रख लिया है और सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आप इन सब चीज़ों को अगर बड़े जार में पीस रहे हैं तो एक ही साथ पीस लीजिए, इसको अलग अलग पीसने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर हमारा मसाला तो तैयार है और अब हम चलते हैं फ़िश को क्लीन करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम छोटी वाली फ़िश लिया है और अब इसको क्लीन करना है। तो देखिए क्लीन कैसे किया जाता है। इसका जो पेट होता है इस तरीके से दबा करके इसका जो कचरा होता है निकाला जाता है। तो इस तरीके से हम इसको साफ़ करेंगे। थोड़ा सा ऐसे प्रेस करेंगे तो ये आसानी से निकल जाता है। तो सारे मछली को हम इसी तरीके से साफ़ करेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे मछली को क्लीन कर लिया है, इसका पेट को साफ़ कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। इससे होता क्या है, बहुत ही आसानी से क्लीन हो जाता है नमक डाल के। और इस तरीके से हाथों से, हल्के हाथों से ही प्रेस करेंगे और एक से दो मिनट तक इस तरीके से करेंगे। बहुत ज़ोर से नहीं करना है, नहीं तो फ़िश जो है ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है तो ये मैश हो जाएगा। और अब इसको हम धो लेंगे और धो करके निकाल लेंगे। देखिए कितना गंदा पानी इसका निकल रहा है। और उसी तरीके से हम एक बार और करेंगे, लेकिन नमक अब नहीं डालेंगे हम, हल्के हाथों से बस थोड़ा सा प्रेस करेंगे एक से दो मिनट तक। तो ये एक से दो बार ये करना है।
और अब इसको तब तक धोना है पानी डाल के जब तक ये अच्छा साफ़ पानी इसमें से ना निकलने लगे, लगभग पाँच से छः बार। तो इस तरीके से मछली क्लीन हो जाएगा। इसको क्लीन करने में थोड़ा सा मेहनत लगता है। और ये देखिए इसको मैंने छः सात बार धो लिया है। अब जाके इसका पानी जो थोड़ा सा क्लीन हुआ है, देख सकते हैं आप। तो आपको बहुत ही अच्छे से इसको धोना है, नहीं तो इसमें काफ़ी स्मेल आएगी, आप खा नहीं पाएँगे इसको वैसे। तो इसका क्लीन करने का ही मेन जो है, थोड़ा सा क्लीन करने में ही मेहनत है। तो हमने यहाँ इसको क्लीन कर लिया है अच्छे से। देखिए तो सारे फिश यहाँ पर क्लीन हो चुका है। अब हम करेंगे इसको मैरिनेट। तो इसके लिए इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच नमक, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच हम मसाला डालेंगे जो हमने पेस्ट तैयार किया है सारी चीज़ों का। तो एक बड़ा चम्मच हम भर के डालेंगे और इसको हम मिला लेंगे। तो आप इसको चाहे चाहे तो किसी चीज़ से या फिर हाथों से इसको मिला लें। तो यहाँ पर हमारा फ़िश मैरिनेट हो चुका है। अब हम चलते हैं इसको फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पर हमने गैस पर कढ़ाई रखा है। कढ़ाई को अच्छा गर्म होने देंगे, गैस के फ्लेम को हाई रखेंगे और दो चम्मच हमने यहाँ पर सरसों का तेल डाला है। इसमें फ़िश तब तक नहीं डालना है जब तक तेल अच्छा गर्म ना हो जाए, तेल से धुआँ सा ना उठने लगे। तो तेल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है तो हम यहाँ पर डाल देंगे फ़िश चारों तरफ़ फैला के। हम इसको दो बैच में फ्राई करेंगे। तो एक बार में बहुत ज़्यादा फ़िश ना डालें, नहीं तो ये टूट जाता है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है छोटी वाली मछली। तो इसको टूटने का डर जो है ज़्यादा रहता है। और एक तरफ़ से जब ब्राउन सा दिखने लगे तो आपको पलट देना है। और आसानी से कढ़ाई में से छूटने भी लगता है तो इससे आपको पता चल जाएगा कि फ्राई हो गया। जब तक ये अच्छे से नीचे से फ्राई नहीं हो जाता तो ये कढ़ाई से हटता नहीं है। और अगर नॉन स्टिक कढ़ाई में आप बनाएँगे तो और ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर हमने इसको पलट दिया है दोनों साइड से। और दोनों ही साइड से अच्छा हम इसको अच्छे तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। देखिए कढ़ाई में से काफ़ी अच्छे से ये स्लिप हो रहा है। तो यहाँ पर हमारा फ़िश जो है फ्राई हो चुका है काफ़ी बढ़िया तरीके से, ये देखिए। और हमारा फ़िश जो है टूटा भी नहीं है। तो इसको तो हम करते हैं साइड में और इसी कढ़ाई में इसके लिए ग्रेवी बनाएँगे। तो यहाँ पर मैंने इसमें दो चम्मच और तेल डाल दिया है। और इसमें मैंने जीरा और एक तेज़पत्ता, एक सूखी लाल मिर्च डाला है। इन सब का कलर हम चेंज होने देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे पिसा हुआ जो मसाला का पेस्ट था वो।
तो मसाला का पेस्ट यहाँ पर डाल देंगे और मसाला अब हमें भूनना है। और यहाँ पर एक ज़रूरी बात मैं बता देती हूँ, छोटी वाली फ़िश में जो है आप एक बार में बहुत ज़्यादा तेल फ्राई करने के टाइम ना डालें, क्योंकि ये जो छोटी वाली फ़िश होती है बहुत ज़्यादा तेल अब्जॉर्ब करती है। तो एक बार में आप जितना ज़्यादा तेल डालेंगे ये उतना ज़्यादा तेल ये अब्जॉर्ब करे, कर लेगा। तो आप एक बार में दो चम्मच से ज़्यादा तेल ना डालें। और यहाँ पर मैंने मसाला में नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच हल्दी डाल दिया है। और वैसे दो चम्मच, दो छोटी चम्मच मैंने नमक डाला है। नमक मैरिनेट करने के टाइम भी मैंने डाला था, तो इसलिए हिसाब से डालें। और मसाला को तब तक भूनना है जब तक ये कढ़ाई ना छोड़ने लगे, लगभग पाँच से छः मिनट मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए लगातार। तो हमारा मसाला भुन चुका है। अब हम ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने टोटल दो गिलास पानी डाला है। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उतना पानी डाल लीजिए। और अब हम ग्रेवी में उबाल आने देंगे। फ्लेम हमारा मीडियम पे ही है, तो ग्रेवी में हम उबाल आने देते हैं। और इसके बाद दो तीन मिनट हम उबलने देंगे ग्रेवी को। और इसके बाद इसमें हम फ़िश डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने ग्रेवी को दो तीन मिनट तक ऐसे ही पका लिया है। और अब हम इसमें फ़िश डाल देते हैं। और फ़िश डालने के बाद इसको लो फ्लेम पे पाँच से छः मिनट के लिए पका लेंगे, या चाहे तो आप ढक के पका सकते हैं इसको, या फिर खुले में भी पका सकते हैं। तो हम इसको पाँच छः मिनट पकने देते हैं और उसके बाद आपको हम दिखाते हैं। तो ये देखिए पाँच छः मिनट हो चुका है और यहाँ पर हमारा फ़िश करी बनकर के रेडी है। इसका ग्रेवी काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है और इसका कलर टेक्सचर चेंज हो गया काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी बढ़िया लग रहा है देखने में। और अब हमें कुछ नहीं करना है, ऊपर से हम डाल देंगे हरा धनिया और गैस को कर देंगे ऑफ। तो यहाँ पर मैंने हरा धनिया डाल दिया है और इसको भी हम मिला देंगे और गैस को कर देना है ऑफ। और इसको पाँच छः मिनट ठंडा होने के बाद आप इसको सर्व कर लीजिए। ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। और यहाँ देखिए पाँच छः मिनट ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसको कर लेते हैं सर्व। और आप इसको देखिए कितना बढ़िया हमारा फ़िश करी बना है। छोटी वाली फ़िश जो है काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होती है, तो मेहनत थोड़ा सा लगता है, लेकिन इसका टेस्ट जो होता है काफ़ी ज़्यादा लाजवाब होता है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसको आप रोटी या चावल के साथ इंजॉय कीजिए। तो फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।